हेलो काईज आएम पुनम सिकरवार और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपको वाट या फिर मस्सा हो जाता है तो उसको घर पर कैसे सही किया जाए देखिए अगर आपको मस्सा हो जाता है तो आपको उसके लिए कोई लेजर करवाने की जरुरत नहीं है ना ही कोई सर्जरी करवाने की जरुरत है क्योंकि एक बहुत ही सिंपल सा इंग्रीडियन्ट है और वो है ये कॉल गेट जिससे आप अपने मस्से को सही कर सकते हैं और वो भी घर बैठे-बैठे मस्सा जो होता है वो एक छोटे से दाने से स्टार्ट होता है और कई लोगों में ये बहुत बड़ा रूप भी ले लेता है ये दाने से स्टार्ट होके बेर के साइज तक का भी हो जाता है आम दोर पर तो ये देखा जाता है कि लोगों को हातों में मस्से होते हैं पैरों में मस्से होते हैं लेकिन किसी किसी को पूरी बॉड़ी पर भी मस्सा होना स्टार्ट हो जाते हैं और इसका main reason होता है कि infection की वज़े से, virus infection की वज़े से या फिचुवा छूत की वज़े से लोगों को मस्से होते हैं तो अगर आपको मस्से हो गए हैं तो आपको जगा attention लेनी की जरूरत नहीं है क्योंकि simple सी इस home remedy से आप अपने मस्से को सही कर सकते हैं आपको लेना है colgate जो की white वाला colgate होता है और इसको आपको अपने मस्से पर apply करना है आपको इतना colgate का छोटा सा portion अपने मस्से पर लगा देना है और उसको continue लगा के रखना है आपको मतलब जब तक कि आपका मसा सही ना हो तब तक ये call gate का daily use करना है मतलब कि आपका जो word है उसको सांस लेने तक की भी आपको छूट नहीं देनी है इतना आपको ये call gate लगानी है और अगर आप 5 दिन तक ये continue call gate लगा के रखेंगे 24 गंटे तो आपका जो word है वो बहुत जल्दी सही हो जाएगा within one week मैं guarantee लेती हूँ कि अगर आपने अपने मसों पर ये call gate लगाया तो आपके सारे मसे घर बैठे बैठे ही सही हो जाएगे आपको कोई laser नहीं करवाना पड़ेगा कोई पैसा नहीं करच करना पड़ेगा सिर्फ ये simple सी home remedy है कोई महनत नहीं करनी और आपके सारे मसे खतम हो जाएगे और अगर आपको कोई query है कि हम इसको कैसे लगाए या फिर कोई भी query इससे related अगर आपके मन में है तो आप मुझे comment box में पूछ सकते हैं और आप मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें क्योंकि इस चैनल पर मैं health और beauty से related बहुत सारे वीडियोज लेकर आने वाली हूँ और अगर आपको ये मेरे वीडियो पसंद आया हो तो इसको like जरूर करना till then take care of yours bye bye